अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Fully4world YouTube channel. मेरा नाम है आज़म और आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि Compressor को हम कैसे जो है जान पाएँ कि ये एक बड़ा चार है, पाँच है, छः है, आठ है या दस है। क्योंकि काफ़ी सारे दोस्तों का ये सवाल है कि सर हम कुछ Compressor के यानी कि कुछ लगा लो, एम्ब्राको लगा लो या फिर डैनफोस, हिटाची या फिर एलजी, पैनासोनिक, सैमसंग, कुछ यानी कि लगा लोगे हम माइंड में स्टोर कर सकते हैं, लेकिन इतने सारे Compressor ब्रांड है, कंपनीज हैं, तो हम सबके कोड्स जो है कैसे माइंड में सेव करें, इसका कोई ऐसा हुलिया बता दे, कोई सोल्यूशन बता दे। वैसे मैंने अपनी Website में और अपनी ऐप HVAC application में तो डाल रखा है, आप HVAC जो है हमारी एप्लीकेशन जो है वो ख़रीद लेंगे तो उस पर सारी चीज़ें आपको सेफ मिल जाएंगी। कोर्स चार हज़ार रुपये उसकी फ़ी है, वो आप बाय कर लेंगे तो आपको काफ़ी बेनिफिट होगा। कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पर मौजूद है, आप रब्ता कर लेंगे और उन्हें पेमेंट करके आप पूरा PCB course purchase कर लेंगे फ्री में, साथ एप्लीकेशन भी जो परचेज़ कर पाएंगे। तो लेकिन इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि अगर आपको किसी चीज़ में प्रॉब्लम हो रही है, किसी भी Compressor में, छोटा है बड़ा है, चाहे वो AC का है, तो उसको कैसे आपने सोल्व करना है, बहुत ही आसान है, मुश्किल नहीं है, ठीक है। आपने क्या करना है, जस्ट उसको गूगल पर सर्च करके आपने देख लेना है। लेकिन काफ़ी सारे दोस्तों को नहीं पता कि कौन सी चीज़ सर्च करनी है, कोड सर्च करना है, वाट सर्च करने हैं, क्योंकि हमारी फील्ड में ज़्यादातर जो है मतलब इतने ग्रेजुएट नहीं होते टेक्नीशियंस, तो फिर उनको काफ़ी प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पर मैं प्रैक्टिकली आपको करके दिखाता हूँ आपने Compressor को पकड़ के उसका कोड जो है वो कैसे देखना है। बाकी अगर उससे कोड मिटा हुआ है तो फिर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं या फिर उसके एम्पेयर से जज कर सकते हैं, ठीक है। अगर कोड है, वाट वगैरह एम्पेयर वगैरह कुछ भी नहीं लिखा हुआ, तो फिर आप इजीली उसके कोड से Compressor के साइज़ का पता आराम से लगा सकते हैं। तो यहाँ पर वही हम इसको देख लेते हैं कि Compressor जो है कैसे हमने फाइंड आउट करना है मोबाइल से ही कि ये कितने पावर का है, एक बड़ा तीन का है, चार का है, पाँच का है, आठ का है, छः का है, कौन सा है देख लेते हैं। आपके पास कोई भी Compressor है, ये एक मेरे पास Compressor है एग्जाम्पल के तौर से, ये मैंने गूगल से ही उठा लिया है। आप रैंडम कोई भी पकड़ लें, आपके सामने कोई भी है। मैं अक्सर कोई मेरे ज़हन में भी कई बार ये कोड नहीं रहता तो मैं इसको गूगल से सर्च करके देख लेता हूँ, या वाटेज से, वाटेज से तो मैंने आपको पहले भी तरीका बताया हुआ है कि कितने से कितने वाट हों, तो उसको आप देख सकते हैं कि इस रेंज में आपका एक बड़ा पाँच आएगा, चार आएगा, कौन सा Compressor आएगा। तो यहाँ पर जो है इसमें अब देखें, इसके ऊपर मेंशन तो नहीं किया गया, बस ये बताया गया है दो सौ बीस, दो सौ चालीस वोल्ट, फिफ्टी सिक्सटी हर्ट्ज़ और वन पी एच और R one three four M refrigerant वाला है ये Compressor. बस जस्ट आपने क्या करना है, ये सबसे ऊपर एक कोड आपको ज़रूर मिलेगा हर Compressor पर, वो कोड आपने उठाना है, गूगल में डाल देना है, वहाँ से आपको ईजीली पता चल जाएगा। चलिए देखते हैं, Q D ninety one H, ठीक है, Q D ninety one H, इसको मैं ले चलता हूँ गूगल में।
ये आ गया Google Q D ninety one H, ये हाथ से गूगल पर डाल देते हैं, सबसे ऊपर ही डाल देते हैं। चलें Q D ninety one sorry और एच, आगे आपने लिख देना है compressor H P, H P size लिख दें या आप यहाँ पर Compressor Power Size, ठीक है, ये जस्ट आपने सर्च कर देना है। अब हम देख लेंगे क्या है, जो मिस्टेक हुई वो ऊपर क्लियर हो जाएगी। ओके, अच्छा ये कितनी पावर का है, ओके यहाँ पर आ चुका है, सामने ही लिखा हुआ है, आपने देख लिया। एक बटा चार का ये कंप्रेसर है, ये देखिए ये ऊपर ही लिखा हुआ है, एक बटा चार refrigerator compressor R one three four A, और ये लिखा भी हुआ है Q D ninety one H B, और ये सेम वही कंप्रेसर यहाँ पर शक्ल में भी आ गया। दूसरी वेब, ये पहली Website ने बताया हमें, दूसरी Website से भी वेरीफाई कर लेते हैं। दूसरी Website में इसकी कीमत लिखी हुई है, बाकी इसको क्लिक करके हम इसके अंदर जाकर देख सकते हैं। तीसरी Website पर आएँ तो वहाँ पर भी आप देखेंगे ये लिखा हुआ है Compressor एक बटा चार refrigeration R one three four A, ठीक है, एक बटा चार का। उसके बाद तीसरी चौथी पे आएंगे, वहाँ पर गैस सबसे पहले लिखा हुआ है एक बटा चार का है ये। इसी तरह नीचे नीचे आते जाएंगे तो आपको मतलब दो तीन Website से ऊपर से ही आप देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा हाँ ये तो वही कंप्रेसर, सेम शक्ल भी उसकी नज़र आ रही है, मतलब सेम, और कंप्रेसर का साइज़ एक बटा चार निकल आया। मतलब कोड डालना है ऊपर और Compressor Power Size लिख दे बस, कोड Compressor Size Power, बस ये मैंने कोड डाला है Compressor Power Size, और एक बटा चार यहाँ पर आप रीड कर लें, किसी का थोड़ा आगे लिखा होगा आगे पीछे लिखा होगा, लेकिन आपको इसी एरिया में मिल जाएगा। बहुत ही कम बाय चांस ऐसे होते हैं कि जिनका कोड गूगल पर आपको नहीं मिलता, मोस्टली हर कंप्रेसर का गूगल पर आपको मिल जाता है। तो ये इसका तरीकाकार था और बहुत ही आसान सिंपल तरीकाकार था, जिसमें आपको किसी चीज़ की परेशानी नहीं, टेंशन नहीं, कहीं लिख कर रखने की भी ज़रूरत नहीं, सिर्फ डाटा इंटरनेट आपके पास हो, फौरी आप वहाँ पर सर्च कर सकते हैं। video अगर आपको पसंद आए तो video को लाइक कर दें, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं मिलता हूँ अगली video में, अल्लाह हाफिज़।